प्रिय छात्रों, आज हम सामान्य हिंदी कक्षा बारह में पहला पाठ सूर के बालकृष्ण, इसकी व्याख्याएँ जो कि सूरदास द्वारा रचित हैं, समझेंगे। सूरदास जी का पहला पद है, जसमति मन अभिलाष करे। इसमें माता यशोदा अपने बालक कृष्ण के संबंध में कुछ कल्पनाएँ करती हैं भविष्य के संबंध में, और उन कल्पनाओं में अधीरता उनकी झलकती है, अत्यंत अधीर होती हैं और बालक के संबंध में कि कब वह बड़ा होगा, कब वह बोलेगा इत्यादि कल्पनाएँ वो करती जाती हैं। तो आइए अपन पहले पद को समझते हैं। जसुमति मन अभिलाष करे। सूरदास जी कहते हैं कि माँ यशोदा मन में अभिलाषा कर रही हैं, इच्छा कर रही हैं, कब मेरो लाल घुटरुवन रहेंगे, अर्थात कब उनका बेटा यानी श्री कृष्ण बालकृष्ण घुटनों के बल चलेंगे। छोटे बच्चे जब चलते हैं तो पहले अपने दोनों पैरों और हाथों के बल चलते हैं, तो पैरों को मोड़ लेते हैं, घुटनों के बल कहते हैं, घुटनों के बल चलेंगे। कब धरनी पग द्वेग धरें, और कब धरनी यानी पृथ्वी पर माने धरती पर वो अपने दोनों पैर रखेंगे, माने खड़े होकर चलेंगे, दो पैरों के बल पर चलेंगे। तो इतनी अधीरता है कि एक पल विचार करती हैं कि घुटनों के बल कब चलेंगे, अगले पल विचार करने लगती हैं कि पैरों पर कब चलेंगे, कब दो दांत दूध के देखूं, फिर आतुरता और बढ़ जाती है। तो माँ कहती हैं कल्पना करती हुई कि कब उनके बालक कृष्ण के दूध के दांत निकलेंगे। दूध के दांत जो प्रारंभिक रूप से जो दांत निकलते हैं उन्हें दूध के दांत कहते हैं। प्रायः देखा जाता है छोटे बच्चों के दांत प्रारंभ में जब निकलते हैं कुछ समय बाद वो गिर जाते हैं, और फिर जो गिर जाते हैं उन दांतों को दूध के दांत कहते हैं। तो कहते हैं कब दो माने दो दांत, शुरुआत में दांत एक एक दो दो करके निकलते हैं, तो शुरू में वो दो दांत दूध के कब निकलेंगे, माने कब वो उनको देख पाएंगी, उनके मुख में, बालक कृष्ण के मुख में दो दांत देख पाएंगी। कब जननी कह मोए, कब तोतरे मुख बचन झरे।
कब वो मुख से तोतली भाषा में कुछ कुछ कहेंगे। तोतरे मन तोतली भाषा, जब बच्चे अक्सर बोलते समय तोतला जाते हैं और ऐसे में जो उनके मुंह से वचन निकलते हैं, झरे यानी निकलना, वचन निकलते हैं, बातें निकलती हैं, वो तोतली भाषा में जो माता पिता को बड़ा आनंदित कर देती हैं। तो कब उनके मुख से तोतली बातें निकलेंगी। कब नंद ही बाबा कहीं बोले, एक और अभिलाषा है उनकी कि बाबा कहेंगे। बाबा यानी पिता को संबोधन है एक, बाबा। ब्रज में अपनों से बड़ों को बाबा कहा जाता है, पिता को बाबा कहा जाता है। बाबा शब्द क्षेत्र विशेष में अलग अलग शब्द में प्रयोग किया जाता है। जैसे मालवी में बाबा माने छोटा बच्चा होता है, बुंदेली में बाबा माने साधु होता है, और ब्रज में बाबा माने पिता, तात। तो कब नंद है बाबा कहीं बोले, अर्थात कब नंद जी को वो बाबा कहकर बुलाएंगे, अर्थात तात कहकर, अर्थात पिता कहकर बुलाएंगे। कब जननी कहीं मोर रहें, और कब मुझे माँ, जननी यानी माँ, कब मुझे माँ माँ कहकर पुकारेंगे, रट लगाएंगे, ररे यानी रट लगाएंगे। कब मुझे माँ कहकर मेरी रट लगाएंगे। कब मेरो अचरा गही मोहन, और कब मेरा आंचल पकड़ेंगे। गही माने पकड़ना, मोहन कृष्ण, कृष्ण कब मेरा आंचल मान साड़ी का पल्लो कब पकड़ेंगे। जो सोई कहे मोसों झगड़े, और कुछ कुछ कहकर मुझसे झगड़ा करेंगे। जो सोई, जो भी मुंह में आएगा वो कह देंगे, कुछ भी कहकर माँ से झगड़ा कर। छोटे बच्चे अक्सर माँ से झगड़ जाते हैं, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा दिखाने लगते हैं। तो माँ यहाँ आनंदित होकर कहती हैं कब मुझसे वो जय जो कुछ कहकर झगड़ा करेंगे। कब धो तनक तनक कचुक हैं, और कब तक, धो यानी तक, कब तक, कब तक वो थोड़ा थोड़ा तनक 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 माने थोड़ा थोड़ा कचुक हैं, कुछ भी खाएंगे। मुंह में जो भी आसपास सामग्री दिखती है, छोटे बच्चे बच्चे अक्सर उसको उठाकर अपने मुंह में डाल लेते हैं। अपने करसों मुखें भरें, माने अपने खुद के हाथ से, स्वयं के हाथ से, कृष्ण अपने हाथ से कब जो कुछ भी होगा वो अपने मुंह में भरेंगे यानी डाल लेंगे। कब हंस बात कहे गो मोसो, कब कब वो मुझसे हंस हंस कर बात करेंगे। जा छवि थे दुख दूर करें, जब वो हंस कर बात करेंगे ऐसी छवि को देखकर, ऐसी उनकी सुंदरता को देखकर दुख भी दूर हो जाते हैं, दुख हर जाते हैं, निवारण हो जाता है। तो कब श्री कृष्ण हंस हंस कर बात करेंगे, और ऐसे बात करते हुए कृष्ण से जब देखेंगी माँ, तो उनको देखने से ही दुख दूर हो जाएंगे। श्याम अकेले आंगन छाड़, और इसी समय क्या हुआ, माँ कृष्ण को अकेला आंगन में छोड़कर आप गई कछु काज धरे, आप कुछ कार्यवश चली गई वहाँ से, उस स्थान से चली गई, कृष्ण को अकेला छोड़ गई।
यही अंतर इसी बीच क्या हुआ, अंधवाय उठ्यो एक, एक आंधी आ गई, गरजत गगन सहित घहरे, और गगन में माने आकाश में गर्जना होने लगी बादलों की, और घटाएं घुमड़ कर आ गई। सूरदास ब्रजलोग सुनत धुनी, सूरदास कवि कहते हैं कि जब लोगों ने आकाश में बादलों के मंडराने और उनकी गर्जना सुनी तो जहाँ तय सब अतः डरे, जहाँ तहाँ सब लोग थे वो अत्यंत डर गए। ये हुई व्याख्या इसकी। अब इस व्याख्या को परीक्षा में कैसे लिखते हैं, तो परीक्षा में लिखने के लिए पांच बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए। पहला बिंदु है संकेत, दूसरा संदर्भ, तीसरा प्रसंग, चौथा है व्याख्या और पांचवा है विशेष। अब संकेत जब लिखते हैं तो इसमें जो प्रथम पद होता है उसकी प्रथम पंक्ति का पहला शब्द वो लिख देते हैं और डैश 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 करके आखिरी पंक्ति का आखिरी शब्द लिखते हैं। ये संकेत लिख, ये संकेत इसलिए लिखा जाता है, परीक्षा में अक्सर व्याख्याओं में अथवा लगा रहता है, तो कौन सी व्याख्या आप कर रहे हैं परीक्षा में, इसके लिए संकेत किया जाता है कि हम ये वाली कर रहे हैं, ये वाली। तो इस संकेत करने के लिए हमें प्रथम शब्द और अंतिम शब्द ऐसे उसकी पहचान बताना होती है, ये संकेत होता है। दूसरा बिंदु होता है संदर्भ। संदर्भ में दो बातें मुख्यतः पूछी जाती हैं। उसमें ये परिचय दिया जाता है ये किस पाठ का है और कवि का नाम। यहाँ छात्र की जो स्मृति है, स्मृति का एक तरह से परीक्षण किया जाता है कि छात्र जो व्याख्या करने जा रहा है उस पाठ को पहचान पाया या नहीं पहचान पाया, इसलिए उस पाठ का नाम और उसके कवि का नाम, ये दो बिंदुओं पर लिख देते हैं। अलग तरीके भी होते हैं इसके, एक सामान्य सा तरीका है, पाठ का नाम लिख दीजिए और फिर नीचे उसके कवि का नाम लिख दीजिए, दोनों को लिख देते हैं क्योंकि इसका एक नंबर निश्चित होता है, एक अंक रहता है, आधे अंक का रहता है पाठ का नाम, आधे अंक का रहता है कवि का नाम, तो इसलिए इसी क्रम से लिखना चाहिए। तीसरा बिंदु होता है प्रसंग। प्रसंग में ये समझाना चाहिए कि इस व्याख्या कर रहे हैं जिस पद में कवि क्या कहना चाह रहा है। जैसे अभी अभी अपन ने जो व्याख्या की, इसमें माता यशोदा बालक कृष्ण के संबंध में कुछ कल्पनाएं कर रही हैं, कुछ अभिलाषाएं कर रही हैं, ये प्रसंग होगा। और फिर व्याख्या, व्याख्या आप उसमें उदाहरण भी दे सकते हैं, उसको विस्तृत कर सकते हैं, उसको समझा सकते हैं। इससे छात्रों को अपने योग्यता का विस्तार दिखाना होता है कि वो कितने उस ढंग से उस बात को कह पा रहे हैं, जो कवि कह रहा है उसी बात को वो अपने ढंग से कैसे कह रहे हैं, तो अपने शब्दों में व्याख्या करनी चाहिए। और पांचवा बिंदु होता है विशेष। विशेष में दो बात रहती हैं बातें, काव्यगत सौंदर्य, इसमें आप उसके काव्यगत कौन-कौन सी विशेषताएं हैं उनको आप कितना पहचान पाए, जैसे छंद किस प्रकार का है, उस पद में रस कौन सा आया है, उस पद में अलंकार आए तो आपने क्या अलंकार पहचान पाए, तो जो जो चीज़ें आप पहचान पाए उनको बिंदुवार लिख देना चाहिए, वो कहलाता है विशेष। व्याख्या वैसे परीक्षा में अभी जो बोर्ड के अनुसार चार अंक की रहती है। चार अंक में अंकों का विभाजन इस तरह से होता है, एक अंक का रहता है संदर्भ, आधे अंक का रहता है प्रसंग, एक दो अंक की रहती है व्याख्या और आधे अंक के रहते हैं विशेष। तो इस तरह से चार अंक हो जाते हैं, आधा का विशेष, दो की व्याख्या, आधा प्रसंग और एक नंबर का संदर्भ। संकेत का कोई अंक नहीं होता। तो इस तरह से व्याख्या करनी चाहिए। तो अब दूसरी व्याख्या के बाद चलते हैं अपन। दूसरी व्याख्या में यहाँ है कृष्ण माँ से जिद करते हैं कि मैं आज गाय चराने के लिए जाऊंगा। क्या है, सब ग्वाल सुबह जंगल चले जाते हैं गायों को लेकर, तो कृष्ण उनको देखकर कहते हैं, उनके मन में भी रहती है, बच्चों में भावना होती है अनुकरण की, वो भी दूसरों का अनुकरण करते हैं। तो कहते हैं माँ से कि आज मैं गाय चरावन जे हूँ, मैया मैं आज गाय चराने के लिए जाऊंगा। क्यों जाऊंगा उसका कारण बताते हैं। वृंदावन के भांति भांति फल अपने कर में क्यों, कि वृंदावन माने जो जंगल में, वृंदावन वो क्षेत्र है जहाँ जंगल हैं, जहाँ पर कृष्ण नंद बाबा की गाय या अन्य जो गोकुल के गांव की गायें चरने जाया करती थी, वो क्षेत्र वृंदावन के नाम से जाना जाता है। आजकल वृंदावन एक नगर बन गया है, पहले वो जंगल था। तो वृंदावन के भांति भांति फल अपने कर में खाऊं। यहाँ कृष्ण माँ से कहते हैं कि माँ, मैं जो जंगल में तरह तरह के फल जो हैं वो फल अपने हाथ से तोड़कर खाऊंगा। अपने हाथ से तोड़कर खाना ये बड़ा अच्छा आनंददायक फल होता है। जब बच्चे को अक्सर देखा होगा कहीं बेरी में बेर झूलने लगते हैं, कहीं अन्य फलों को, आम को तोड़ने लगते हैं, बच्चों में ये भावना बड़ी प्रबल होती है कि वो अपने फल मतलब अपने हाथों से फल तोड़कर खाएं। तो कृष्ण भी उस बाल लीला की बाल चेष्टा दिखाते हुए कहते हैं कि माँ मैं जंगल में फल तोड़ कर अपने हाथों से खाऊंगा, इसलिए गाय चराने आज मैं जाऊंगा। ऐसी बात कहो जनि बारे, देखो अपनी भांत। अब जब ऐसा कहा कृष्ण ने तो माँ कहती है, भैया बेटा ऐसी बात मत कहो, तुम बारे हो, बारे माने छोटे हो, नन्हे हो, देखो अपनी बात, पहले अपने आप को देखो, इस तरह की बातें मत करो, तुम अपनी स्थिति को देखो। क्यों? तनक तनक पग चल हो कैसे, अब आपके पैर भी छोटे छोटे हैं, इन छोटे छोटे पैरों से तुम कैसे चल पाओगे, जंगल तक कैसे जाओगे। आवत हुए है रात, और जब जंगल से लौटोगे तब तक रात हो जाएगी। प्रात जात गैया ले चारन, सुबह लेकर गायों को लेकर चराने के लिए जाओगे, घर आवत है सांझ, घर आओगे तब तक सांझ हो जाएगी, अंधेरा हो जाएगा, संध्या हो जाएगी। तुमरो कमल बदन कुमले है, और तुम तुम तो बड़े नाजुक हो, अत्यंत कोमल बदन है तुम्हारा, कोमल शरीर है तुम्हारा, और धूप जब लगेगी तो तुम्हारा कोमल बदन कुमला जाएगा। तुम्हारा शरीर तो कमल के समान है, कमल की पंखुड़ियाँ जितनी मुलायम नाजुक होती हैं ऐसा तुम्हारा शरीर है, और धूप लगने से जैसे तुम्हारा बदन कुमला जाएगा, अर्थात तुम्हारी कांति समाप्त हो जाएगी, तुम्हारी चमक चली जाएगी। रेंगत घामय मांझ, क्यों? कि जब तुम घाम, घाम माने धूप में, धूप में जब चलोगे, घाम, घामय मांझ, मांझ यानी बीच में, घाम के बीच में माने धूप के बीच में, माने धूप में, धूप में रेंगत में जब चलोगे तो तुम्हारा वदन जो कि कमल के समान है वो कुमला जाएगा। इस पर कृष्ण कहते हैं, तेरी सौ मोय घाम न लागत, मैया मैं तेरी सौगंध खाता हूँ, मोय घाम न लागत, मुझे धूप नहीं लगती, भूख नहीं कछु नेक, और ना मुझे थोड़ी सी भूख भी नहीं लगती, ना तो मुझे धूप लगती और ना मुझे भूख लगती। सूरदास प्रभु कहो न मानत, सूरदास जी कहते हैं भगवान माँ का कहना नहीं मान रहे हैं, पर अपनी आपनी टेक, वो तो अपनी जिद लगाकर बैठ गए, अपनी रट लगा ली उन्होंने कि मैं तो जंगल में गाय चराने जाऊंगा। इस तरह से ये दूसरे पद की व्याख्या हुई। और अब तीसरा पद है, इसमें कृष्ण थोड़े बड़े हो जाते हैं और बड़े होने पर अक्रूर जी के माध्यम से वो मथुरा चले जाते हैं। मथुरा चले जाते हैं और मथुरा में ही रहने लगते हैं, गोकुल की याद बिसरा देते हैं। उस समय जो कृष्ण के मित्र थे उद्धव, उद्धव आते हैं संदेश लेकर गोकुल में, और गोकुल में जब संदेश लेकर कर आते हैं, उनकी चर्चा होने के बाद जब वो वापस मथुरा जाने लगते हैं उद्धव, तो माँ देवकी के लिए संदेश देती हैं यशोदा। कहती हैं यशोदा उद्धव से, कहो उद्धव संदेशो देवकी सो कहियो, कि हे उद्धव ये संदेश मेरा देवकी को पहुंचा देना। कहती हैं हो तो धाय तिहारे सुत की, कि हे देवकी से ये कह देना कि देवकी यशोदा, माने मैं यशोदा तो तुम्हारे बेटे की केवल धाय हूँ। धाय उसे कहते हैं जो पालन पोषण करती हैं उन्हें धाय कहते हैं, धाय माँ। माने यशोदा स्वयं को धाय कहती हैं कि हे देवकी मैं तो तुम्हारे बेटे की केवल धाय माँ हूँ, मया करत ही रही हो, तुम उस पर ममता करती रहना कृष्ण पर। यद्यपि टेव तुम जानत उनकी, यद्यपि तुम उनकी सब आदतें जानती हो। यशोदा कह रही है कि यद्यपि तुम कृष्ण की सारी आदतें जानती होगी, तो मोहि कही आवे, फिर भी मुझे कुछ कहने में आ जाता है। प्रात हो तो मेरे लाड़ लड़े ते, सुबह होते ही मेरे लाड़ लड़े थे श्री कृष्ण को, लाड़ले को। माखन रोटी भावे, सुबह सुबह वो माखन रोटी पसंद करते हैं, खाना अच्छा लगता उन्हें माखन रोटी, तो उन्हें माखन रोटी की आदत है सुबह उठते ही, उनको लाड़ करने की आदत है, लाड़ किया जाए उन्हें, इस तरह से आकांक्षा करते हैं, माखन रोटी खाते हैं। तेल उबटनो और तातो जल ताह देख भस जाते, जैसे ही वो तेल उबटन देखते हैं तो उसको देखकर और गर्म पानी देखकर दूर भाग जाते हैं। उबटन बेसन को तेल में भिगोया जाता है, उसको उबटन कहते हैं। उसमें कुछ हल्दी मिलाई जाती है, वो उबटन कहलाया जाता है। छोटे बच्चों को अक्सर माएँ इस उबटन से नहाती हैं। तो तेल उबटनों और तातो जल, तेल उबटन और गर्म पानी देखकर वो दूर भाग जाते हैं। जोई जोई मांगत सोई सोई देती, जो जो मांगते हैं, बच्चों की आदत होती है अपनी बात पूरी कराने के लिए वो अपने माता पिता कुछ मांग रख देते हैं और मांग पूरी करने पर ही बात मानते हैं। तो कृष्ण को भी यही आदत है। कृष्ण क्या करते हैं, नहाने के पहले जिद करने लगते हैं, नहीं नहाते, उपटन और तेल देखकर भाग जाते हैं। माँ उन्हें पुकारती हैं, बुलाती हैं और बुलाती हैं तो फिर वो कुछ शर्त रख देते हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए, और माँ वो चीज़ दे देती हैं तो फिर भी फिर दूसरी शर्त रख देते हैं। इस तरह से जो सोई जो जो ही मांगत, जो जो कृष्ण मांगते हैं, माँ यशोदा उन्हें वह वह चीज़ देती हैं, क्रम क्रम करके नहाते हैं, फिर भी बहुत धीरे धीरे करके नहाते हैं। माने कई चीज़ें मांगते हैं, इसके बाद वो नहाने के लिए तैयार होते हैं, वैसे तो वो दूर भाग जाते हैं। सूर पथिक सुन मोह रैन दिन, सूरदास जी कहते हैं कि माँ यशोदा, पथिक यानी वो उद्धव, जो संदेश जिसके हाथ भेज जा रहा है, उद्धव से कहती हैं कि हे पथिक सुन मोह रैन दिन, मुझे रात दिन, रैन यानी रात, रात दिन बड़े और रहत और सोच, मेरे हृदय में अत्यंत सोच रहता है, चिंता रहती है। मेरो अलक लड़े तो मोहन, कि मेरा अत्यंत लाडला मोहन हुए है करत संकोच, वो अत्यंत संकोच करता होगा। तो हे देवकी, तुम उस पर ध्यान देना, असली माँ तुम ही हो, मैं तो तुम्हारे पुत्र की देखभाल करने वाली धाय माँ हूँ। और ये तीनों व्याख्याओं के बाद अब इसके कुछ प्रश्न। प्रश्न में दो तरह के प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। कुछ प्रश्न होते हैं जो दो अंक के आते हैं, इनकी शब्द सीमा तीस शब्द रहती है। कुछ प्रश्न होते हैं जो तीन अंक के रहते हैं, इनकी शब्द सीमा पैंतालीस से पचहत्तर शब्द, साठ शब्द भी रहती है। तो यहाँ पहला प्रश्न है, बालक कृष्ण वृंदावन जाने को क्यों लालायित क्यों है? तो बालक कृष्ण गाय चराने के लिए जाना चाहते हैं और साथ में अपने हाथों से बन के तरह तरह के फलों को तोड़कर खाने के लिए लालायित हैं, इसलिए कृष्ण वृंदावन जाने को लालायित हैं। दूसरा प्रश्न है, गौचारण हेतु जाने के लिए कृष्ण क्या तर्क देते हैं? अब इस तरह से प्रश्नों के उत्तर छात्रों आपको लिखना है अपनी कॉपी में, और ये कॉपी बाद में हम देखेंगे। ठीक है, दीर्घोत्तरीय प्रश्न, इनकी शब्द सीमा आप ध्यान रखें, पचहत्तर शब्द से 120 शब्द इनकी शब्द सीमा होना चाहिए। और इसके बाद यदि कोई समस्या आती है तो आप प्रश्न करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।